नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल TARGETTED 1 पे। मैं हूं अमृता और आज हम डिस्कस करने वाले हैं pgt biology को लेकर के एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ जो एक्सपेक्टेड है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि tgt के लिए अभी तक हमने जितने भी क्वेश्चन आंसर की सीरीज़ लेकर आई थी उसमें करीबन आपके 10 से 15 क्वेश्चन जो थे वो हमारे practice set से डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है। क्योंकि हम अपने कॉन्सेप्ट, हम अपने क्वेश्चन के साथ में आपको कॉन्सेप्ट भी डिलीवर कर रहे थे और जितने भी कैंडिडेट्स ने हमारे चैनल से वीडियोस देखी थी उनमें कई सारे कैंडिडेट्स ऐसे थे जिनका यहाँ से करीबन 10 से 15 क्वेश्चन फंसे थे, ठीक है। तो अब आपको pgt की प्रिपरेशन करनी है, तो अगर आप वो सारे कैंडिडेट्स जो कि हमारे चैनल से tgt की प्रिपरेशन कर रहे थे उनको आप pgt की प्रिपरेशन करनी है, ठीक है। तो एक वे में हम अपनी प्रिपरेशन को लेकर के चल रहे हैं, यानी कि देखिए अब आपका जो पेपर है वो ज़्यादा दूर तो है नहीं, ठीक है। तो एक एक टॉपिक हम लेकर के चल रहे हैं और एक ही टॉपिक में से हम वो सारे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि एक्सपेक्टेड हैं, ठीक है। और उन सभी क्वेश्चन को लेकर के चलेंगे जो कि आपके ऑलरेडी एग्जामिनेशन में आ चुके हैं, ठीक है। तो चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते हैं यहाँ पे बिल्कुल भी, टाइम की, क्योंकि टाइम जो है बहुत ही वैल्यूएबल है हम सभी के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के पहले प्रश्न से। चलिए स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, अगर आप हमारे telegram channel से जुड़ना चाहते हैं तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है वो लिंक दिया हुआ है हमारे telegram channel का। इसके साथ ही अगर आप बॉटनी से रिलेटेड कोई वीडियो चाहते हैं जो आपके pgt एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है तो हमारे कमेंट, हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कई सारे वीडियोज़ के लिंक दिए हुए हैं, उन लिंक पे आप क्लिक करके हमारे बॉटनी की जो playlist है वहाँ पे ऐड हो सकते हैं और कई सारी जो वीडियोज़ हैं वो देख सकते हैं, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी आप सभी के लिए। आज की सीरीज़ का जो पहला प्रश्न है देखिए क्या है। तो पहला प्रश्न है, a viral, virus is made up of what. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके pgt 2000 का क्वेश्चन है ये। तो देखिए चार यहाँ पे ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर 1 है आपका protein only, option number B है आपका DNA only, option number C है आपका आरएनए ओनली और ऑप्शन नंबर डी है आपका protein and DRNA, sorry DNA and RNA both, ठीक। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है, देखिए पहले आपसे पूछा जा रहा है कि वायरस किस चीज़ के बने हुए होते हैं, तो हम पहले ही ये जब ये सब चीज़ें आपको डिस्कस कर चुके हैं कि जो वायरस होता है वो तो या, या फिर उसमें डीएनए पाया जाता है या फिर आरएनए पाया जाता है, ठीक है। दूसरी चीज़ कि प्रोटीन जो होता है उसका एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है, क्योंकि जो कैप्सिड होता है वो प्रोटीन के सब यूनिट से बना हुआ होता है। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि यहाँ पे आप प्रोटीन भी देख रहे हैं, आरएनए वर्सेस डीएनए भी देख रहे हैं। तो your correct answer is option number D, ठीक है। एक्स्ट्रा फैक्ट के रूप में जान लीजिए कि विषाणु यानी कि जो आरएनए यानी कि जो वायरसेस होते हैं ना, इनमें या तो आरएनए पाया जाता है या तो डीएनए पाया जाता है और ये प्रोटीन के बने हुए होते हैं, ठीक है।
और वायरसेस क्या होते हैं? ऑब्लिगेट पैरासाइट होते हैं। ऑब्लिगेट पैरासाइट जो टर्म है यहाँ पे उसका क्या मतलब है, अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और अगर नहीं पता है तो आ, समझ लीजिए कि ऑब्लिगेट पैरासाइट मतलब कि उनका खुद का कोई एग्जिस्टेंस नहीं होता, वो एक होस्ट की बॉडी में जा करके मल्टीप्लाई करते हैं, फंक्शनिंग करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो ये आपका क्या है? ऑब्लिगेट पैरासाइट, ठीक है। दूसरी चीज़ नॉन सेलुलर होते हैं, मतलब सेल सेल की तरह, एक सिंगल सेल को की तरह इनके अंदर कुछ भी नहीं पाया जाता, ठीक है। ना जेनेटिक मटेरियल, सॉरी, ना इनके अंदर डबल मेम्ब्रेनस ऑर्गेनेल पाए जाते हैं और ना ही ये एक वेल डेवलप सेल की तरह होता है, ठीक है। दूसरी चीज़ कि कई सारे वैज्ञानिकों वैज्ञानिक थे जिन्होंने अपनी अलग अलग धारणाएं बनाई बनाई थी कि उन्होंने किसी किसी ने कहा था कि वो बहुत प्रिमिटिव है, प्राचीन कण है, किसी किसी ने कहा था कि अति विशिष्ट है, यानी कि स्पेशलाइज्ड सुपर पैरासाइट, ठीक है। तो इन काफ़ी जो चीज़ें थी काफ़ी विवादित थी, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट जो था ना, ये कई सारे साइंटिस्ट ने पहले क्या अभी तक कई सारे ऐसे डाउट थे। देखिए टाइम काफ़ी मॉडर्न हो गया है और इस हिसाब से कई सारी जो रिसर्चेस थी वो नज़र आ रही हैं वायरसेस को लेकर के, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न है आपका small pox is caused by what, यानी कि जो चेचक है, चेचक का कारण क्या है आपको बताना है। चारों ऑप्शन देखिएगा। Option number one is your variola virus, option number B Coxiella, option number C is Aedes और ऑप्शन नंबर डी है आपका फ्रांसिसेला। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is option number A, यानी कि वेरियोला वायरस जो होता है ये कारण होता है स्मॉल पॉक्स का, ठीक है। इसके अलावा एक्स्ट्रा फैक्ट के रूप में याद रखिएगा कि चेचक यानी कि जो स्मॉल पॉक्स होता है ये वेरियोला नामक विषाणु यानी कि जो वायरस होता है इसके द्वारा होता है, ठीक है। और पूरे शरीर पर इसका कंट्रोल होता है, जैसे कि जो ऐसा व्यक्ति जो कि सांस ले रहा है, ठीक है, इसके द्वारा रोगी से सीधे संपर्क में अगर कोई आ जाता है तो उसे डायरेक्ट उसे स्मॉल पॉक्स हो जाती है, ठीक है। और इससे रोगी के शरीर में बुखार, सिर में दर्द, जुकाम, उल्टियाँ ये सारी होने लगती हैं। और करीबन तीन से जो चार दिन होते हैं ना, तीन से चार दिनों में उसके मुंह पर और <clears throat> पूरी बॉडी के ऊपर छोटे छोटे लाल लाल दाने निकल जाते हैं, ठीक है। और इसलिए रोगी को, रोगी के संपर्क में आने से बचना चाहिए। और आपने कई बार देखा होगा कि लोग कहते हैं कि माता रानी टाइप की आई हैं, ठीक है। और काफ़ी सारी साफ़ सफाई से और नीम के पत्ते उनके पास रखे जाते हैं, नीम के पत्ते रखे जाते हैं ना ताकि जो वायरसेस हैं उनका इन्फेक्शन आसपास के लोगों तक ना पहुँचे, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट फैक्ट था आप सभी के लिए। चलिए अगला प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न है आपका which of the following does not have cellular organisation, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है जो कि हम अभी डिस्कस कर चुके हैं अपने एक्सप्लेनेशन में। तो देखिए चारों ऑप्शन देखिएगा। ऑप्शन नंबर वन है आपका archaebacteria, option number B है आपका वायरसेस, ऑप्शन नंबर सी है आपका पीपीएल और ऑप्शन नंबर डी है आपका रिकेट्सी, ठीक है। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर है that is option number B, यानी कि वायरसेस, ठीक है। वायरसेस क्या है आपके? वायरसेस के पास कोई भी सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन नहीं होती और इसीलिए एक सिंगल स्ट्रैंड ऑफ डीएनए और आरएनए के रूप में ये एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। और 16% जो इनका सेंट्रल कोर होता है ना, या इनका central core thick covering protein से कवर्ड होता है, ठीक है, जिसे कैप्सिड कहा जाता है। तो वायरसेस इन्हें, वायरसेस को आप न्यूक्लियो कैप्सिड भी कह सकते हैं, ठीक है, लेकिन ये सेल नहीं मानी जाती। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है who received Nobel prize for the discovery of prions, very important for your GIC paper, ठीक है। जीआईसी बेसिकली देखिए tgt का एग्जाम तो गया, अब हम जितने भी क्वेश्चन लेकर आएंगे वो आपके pgt के लेवल के होंगे और या फिर आपके जीआईसी के लेवल के होंगे, ठीक है। तो इसे भी आपको एस्ट्रिक मार्क कर लेना है। Who received Nobel prize for the discovery of prions, तो चारों ऑप्शन देखिएगा। पहला ऑप्शन है आपका आल्टमैन, ऑप्शन नंबर बी है आपका लेवाइस, ऑप्शन नंबर सी है आपका नजलम और ऑप्शन नंबर डी है आपका प्रोजनर। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is option number D, यानी कि प्रोजनर, ठीक है। अब देखिए प्रोजनर ने 1997 में, 1997 में इन्होंने नोबेल प्राइज़ लिया था, नोबेल प्राइज़ इन्होंने जीता था। उनकी डिस्कवरी क्या थी? प्रायॉन्स, ठीक है। प्रायॉन्स क्या होते हैं? तो इन्फेक्शियस प्रोटीन्स होते हैं। क्या होते हैं? इन्फेक्शियस प्रोटीन पार्टिकल्स। और प्रायॉन्स को सबसे पहले ढूंढा गया था प्रोजनर के द्वारा 1983 में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, Any temperate bacteriophage existing in latent form inside the bacterial cell is called what? तो चार ऑप्शन देखिएगा। ऑप्शन नंबर वन है आपका prophage, option number B is lysogenic phage, option number C is lytic phase और option number D is your delta phage. तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is option number A, यानी कि प्रोफेज, ठीक है। तो कोई भी टेम्परेट इंटरफेस जो होता है जो कि लेटेंट फॉर्म में बैक्टीरियल सेल के अंदर एग्जिस्ट करता है तो उसे क्या कहा जाता है? प्रोफेज, ठीक है। दूसरी चीज़ की जो बैक्टीरियोफेज होता है, जिसे जन इसमें आप एक छोटा सा टर्म देख रहे हैं ना, फेज, फेज का मतलब क्या होता है? खाने वाला, ठीक है। तो बैक्टीरियोफेज मतलब कि ऐसा वायरस जो कि बैक्टीरिया को ही खाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर है that is prophase. अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन आपका which of the following viruses genomes is also called as mini chromosome, ठीक है। तो कौन सा ऐसा वायरस है जिसके अंदर जीनोम्स को मिनी क्रोमोसोम के रूप में जाना जाता है? तो चारों ऑप्शन देखिएगा। ऑप्शन नंबर वन है आपका T M V, option number B है आपका X V forty, option number C है आपका डेल्टा फेज और option number D is your H I V. तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is your option number B, यानी कि एक्स वी फोर्टी जो होता है यहाँ पे ये आपका करेक्ट आंसर है और ये वायरस जीनोम के अंदर मिनी क्रोमोसोम्स के रूप में जाना जाता है, ठीक है। एक्स्ट्रा फैक्टर के रूप में याद रखिएगा कि एक्स वी फोर्टी को एब, को का एक एब्रीवेशन है, इसे सेमिनियन वैक्यूलेटिंग वायरस यानी कि एस वी वी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, एस एक्स वी के नाम से भी जाना जाता है। और ये क्या होता है, एक ये एक प्रकार का पॉलीओमा वायरसेस होता है, ठीक है, जो कि एक स्पेशल टाइप का इफेक्ट जो है, इन्फेक्शन जो है उसे प्रोड्यूस करता है, यानी कि ग्रीन मंकी सेल्स के अंदर ये हाईली इन्फेक्शियस स्टेज में देखा जाता है, ठीक है। दूसरी चीज़ है कि पॉलीओमा वायरस जो होता है ये ट्यूमर्स जो होते हैं एनिमल्स के अंदर उसको कॉज करने के लिए सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है आपका a virus infecting a bacterium is called what, यानी कि एक वायरस जो कि बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करता है उसे आप किस नाम से जानते हैं। तो ये चार ऑप्शन देखिएगा, देखिए ये भी आपका यूपीएससी प्री का क्वेश्चन है 2007 का, ठीक है। तो जितने भी यूपीएससी प्री के क्वेश्चन है ये आपकी आपकी पीजीटी एग्जाम्स के लिए एक्सपेक्टेड है, तो सारे क्वेश्चन को आप आपको देखना है और हम यहाँ पे वो सारे क्वेश्चन लेकर आए हैं जो आपके ऑलरेडी pgt biology में आ चुके हैं या फिर आपकी यूपीपीसीएस प्री में आ चुके हैं, या फिर ऐसे क्वेश्चन जो कि आने की संभावना बनती है आपके एग्जामिनेशन में, ठीक है, सेलेक्टिव क्वेश्चन लेकर आए हैं। तो देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका virus infecting a bacterium is called what, यानी कि एक विषाणु जो कि एक जीवाणु को संक्रमित करता है वो क्या कहलाता है। तो चारों ऑप्शन देखिएगा, option number one is your plasmid, option B is bacteriophage, option number C is bacterial DNA और ऑप्शन नंबर डी है आपका बैक्टीरियल आरएनए। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is your option number that is your option number B, यानी कि बैक्टीरियोफेज कहलाता है वो वायरस जो कि बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करता है, ठीक है। है तो एक वायरस और नाम क्यों है बैक्टीरियोफेज, फेज मतलब होता है खाना, ठीक है। तो एक ऐसा वायरस जो कि संक्रमित करता है बैक्टीरिया को उसे बैक्टीरियोफेज कहा जाता है, ठीक है। बैक्टीरियोफेज के अंदर डीएनए पाया जाता है, प्रोटीन पाया जाता है, ठीक है। और जब इन्फेक्शन करता है, जब ये इन्फेक्शन स्टेज में आता है तो सिर्फ डीएनए जो होता है ये अपने होस्ट के अंदर इंजेक्ट करता है, ठीक है। और यहाँ पे जो प्रोटीन शीथ होती है होस्ट के बाहर बैक्टीरिया की, ठीक है। तो बैक्टीरियोफेज क्या होता है, एक ऑब्लिगेट पैरासाइट होता है और ये जहाँ पे बैक्टीरिया सर्वाइव करते हैं वहाँ पर भी ये खुद को सर्वाइव करने की क्षमता रखता है, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा जो गुण है वो पाए जा रहे हैं क्योंकि खुद तो है वायरस लेकिन बैक्टीरिया के कैरेक्टरिस्टिक शो करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है a substance by the host in response to viral infection but protecting it from further viral infection is called what, यानी कि विषाणु संक्रमण के फलस्वरूप अतिथेय में उत्पन्न पदार्थ जो उसे भावी विषाणु संक्रमण से सुरक्षित रखता है क्या कहलाता है। तो चारों ऑप्शन देखिएगा, फाइटोटॉक्सिन यानी कि पादप आवेश, option number B is antibody यानी कि प्रतिरक्षी, option number C is interferon यानी कि interferon, option number D is your hormone, ठीक है। अच्छा, आपका हार्मोन से एक tgt में क्वेश्चन आया था कि हार्मोन जो टर्म था वो सबसे पहले किसने कॉइन किया था, तो आपके थे एच स्टर्लिंग, ठीक है। तो ये चीज़ आपको बीच बीच में ध्यान रखना है, क्या पता आपके pgt के एग्जाम्स में भी इस तरह के क्वेश्चन आ जाएँ, ठीक है। अगला तो देखिए इसका क्वेश्चन का आंसर क्या है आपका, तो इसका आंसर है आपका एक सब्सटेंस के बारे में पूछा जा रहा है तो इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सी यानी कि इंटरफेरॉन, ठीक है। इंटरफेरॉन क्या है? एक इंपॉर्टेंट एंटीवायरल ह्यूमन प्रोटीन होता है जो कि वायरल इन्फेक्शन के अगेंस्ट प्रोड्यूस होता है, ठीक है। तो उसे आप इंटरफेरॉन कहेंगे। कहाँ प्रोड्यूस होता है? ह्यूमन बॉडी के अंदर, ठीक है। इंटरफेरॉन क्या है आपका? एक ऐसा प्रोटीन जो कि ह्यूमन बॉडी के अंदर प्रोड्यूस होता है अगेंस्ट वायरल इन्फेक्शन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन है plant viruses that multiply within their insect vectors are called what, यानी कि ऐसे पादप विषाणु जो रोग फैलाने वाले कीट के शरीर में गुणन करते हैं क्या कहलाते हैं? तो चार ऑप्शन देखिएगा। ऑप्शन ऑप्शन नंबर वन है आपका परसिस्टेंट, ऑप्शन नंबर बी है आपका non Paris non persistent, option number C is your propagative और ऑप्शन नंबर डी है आपका सर्कुलेटिव। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is your option number C. यानी कि <clears throat> यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि प्लांट वायरसेस जो होते हैं जो मल्टीप्लाई करते हैं अपने मल्टीप्लाई करते हैं उनके इंसेक्ट के वेक्टर्स के अंदर, तो उसे कहा जाता है प्रोपगेटिव स्टेज, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर है that is option number C. अगला क्वेश्चन देखिएगा। When a virus attack a bacterium the material that enters the host is, यानी कि जब एक विषाणु एक बैक्टीरियम पर आक्रमण करता है तब वो पदार्थ होस्ट में प्रवेश करता है, तो वो कौन सा पदार्थ है? तो चारों ऑप्शन देखिएगा। ऑप्शन नंबर वन है आपका protein coat, option number B है आपका nucleic acid, option number C है आपका both protein coat and nucleic acid और ऑप्शन नंबर डी है आपका नन ऑफ द एबव, यानी कि उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is your option number B, यानी कि न्यूक्लिक एसिड भी वो मटेरियल है जो कि एक वायरस इंजेक्ट करता है, ठीक है, एक बैक्टीरियम के अंदर जब वो उस पर अटैक करता है, ठीक है। एक्स्ट्रा फैक्ट के रूप में आपको याद रखना है कि वायरस जो कि जो कि न्यूक्लिक एसिड के बने हुए होते हैं एक प्रोटीन कोड के द्वारा वो कवर्ड होता है जिसे कैप्सिड कहा जाता है, ठीक है। इस फॉर्म में क्या होता है, जो कैप्सिड होता है वो वो एक एक फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। क्या? वो वायरसेस जो होते हैं वो होस्ट की बॉडी से अटैच हो सकते हैं, ठीक है, उनकी सरफेस पे, किसके कारण? कैप्सिड के कारण ही। तो ठीक है, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट था आप सभी के लिए। अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन है प्रायंस हैव, तो प्रायंस सब में क्या होता है आपको बताना है। चार ऑप्शन देखिएगा। ऑप्शन नंबर वन है आपका आरएनए, ऑप्शन नंबर बी है आपका डीएनए, ऑप्शन नंबर सी है आपका आरएनए एंड प्रोटीन और ऑप्शन नंबर डी है आपका प्रोटीन्स। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is option number D, यानी कि प्रायंस के अंदर जो है वो प्रोटीन पाए जाते हैं। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि प्रोटीन प्रायंस जो होते हैं केवल प्रोटीन्स के ही नहीं बने होते, ठीक है। अच्छा, <clears throat> प्रायंस के अंदर सिर्फ प्रोटीन ही पाया जाता है, ठीक है। प्रायंस इनका नाम ही है, तो यहाँ पे प्रोटीन जो होता है वही मेन कंपोनेंट होता है, कोई भी न्यूक्लिक एसिड नहीं पाई जाती, ठीक है। अच्छा, ये जो प्रायन टर्म है वो किसके द्वारा इन्हें दिया गया था? तो 1982 में इन्हें प्रोजनर के द्वारा प्रायंस टर्म दिया गया था, ठीक है। और इन्हें एक कॉजल एजेंट के रूप में स्क्रैपर डिजीज जो थी ना शीप के अंदर, तो उनके अंदर एक पॉजिटिव एजेंट के रूप में इन्हें आइडेंटिफाई किया गया था प्रूजनर के द्वारा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखें। देखिएगा जितने भी हम यहाँ पे एक्स्ट्रा फैक्ट बता रहे हैं ना उनको भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि सबसे पहले प्रायन टर्म किसके द्वारा दिया गया था, ठीक है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, प्रूजनर ने दिया था 1982 में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, the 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 phrase contagious vivum fluidum, ठीक है, वॉज प्रपोज्ड बाय, यानी कि कंटेजियम कंटेजियम वाइवियम फ्लूइडियम किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था ये आपको बताना है। तो चार ऑप्शन देखिएगा, Ivanovsky, option number B is Beijerinck, option number C is Wigman और option number D is Hellerich. तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is option number B, यानी कि बैजरिंग, सॉरी बैजरिंग जो थे इन्होंने सबसे पहले जो टर्म था कंटेजियस वाइवियम और फ्लूइडियम ये दिया था। ठीक है, आ, ये थे कौन? तो ये जो आ, ये जो टर्म दिया गया था ना ये आपके दिया गया था बैजरिंग के द्वारा। तो बैजरिंग क्या थे? एक डच माइक्रोबायोलॉजिस्ट थे और एक बॉटनिस्ट थे, ठीक है, जिन्होंने वायरोलॉजी के फाउंडर के रूप में जो पद था वो ग्रहण किया था और एक एनवायरमेंटल माइक्रोबायोलॉजिस्ट भी थे वो, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था आप सभी के लिए। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है the viral the virus in responsible for AIDS is an example of what, यानी कि एड्स के लिए उत्तरदायी विषाणु जो है उसका उदाहरण क्या है? तो चारों ऑप्शन देखिएगा। ऑप्शन नंबर वन है आपका एडेनोवायरस यानी कि ग्रंथि विषाणु, option number B is mosaic virus, option number C is T A one virus और option number D is retrovirus. तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is option number D यानी कि रेट्रोवायरस। ठीक है, अच्छा अब रेट्रोवायरस के बारे में थोड़ा सा जान लीजिए क्योंकि क्वेश्चन जो है यहीं से कई सारे आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो ऐसा वायरस जो कि ऐसा वायरस जो कि रिस्पॉन्सिबल होता है एड्स के लिए तो उसे कहा जाता है रेट्रोवायरस, जो कि एस आई वी जो कि एच आई वी कहलाता है, यानी कि ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस। ठीक है, एक रेट्रोवायरस क्या होता है? Single stranded positive sense R N A with D N A intermediate जो होता है ये इस स्टेज में पाया जाता है। ठीक है, ऑब्लिगेट पैरासाइट होता है जो कि एक टारगेट सेल को होस्ट करता है, तो इसके अंदर आरएनए भी प्रेजेंट होता है और डीएनए जो होता है इसका ये एब्सेंट होता है। ठीक है, और यहाँ पे जो सिंगल स्टैंडर्ड होता है वो पॉजिटिव सिंगल स्टैंडर्ड जो होता है आरएनए या फिर डीएनए जो होगा वो पॉजिटिव सेंस में नजर आएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन है आपका plant virus was first crystallized by, यानी कि पादप विषाणु सर्वप्रथम किसके द्वारा क्रिस्टलाइज किया गया था, तो उसका नाम आपको बताना है। चारों ऑप्शन आप देखिएगा, पहला आपका बॉर्डन, ऑप्शन नंबर बी है आपका पैरी, ऑप्शन नंबर सी है आपका बैजरिंग और ऑप्शन नंबर डी है आपका Stanley. Very important question for your PGT and GIC examination, तो इसे आपको एस्ट्रिक मार्क कर लेना है। ठीक है, जितने भी हम क्वेश्चन बता रहे हैं एस्ट्रिक मार्क किए हुए हैं वो सभी आपके एग्जामिनेशन में मैक्सिमम क्वेश्चन आपने देखे, ठीक है, वहाँ पे भी आपको देखने को मिला देखने को मिला आपके tgt के एग्जामिनेशन में। ठीक है, और यहाँ पर भी हम हम आपको जितने भी क्वेश्चन बता रहे हैं ना इनमें से कई सारे क्वेश्चन हम अपने एग्जामिनेशन में देखेंगे pgt या फिर जीआईसी के। ठीक है, तो चलिए अब बात करते हैं हम अपने आंसर के ऊपर। तो यहाँ पे जो डी है Stanley, Stanley is your correct answer, यानी कि सबसे पहले प्लांट वायरस को जिसने क्रिस्टलाइज किया था वो थे स्टैनले, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। तो अगला प्रश्न है cyanophages from India were discovered from the first time by, यानी भारत में साइनोफेजेस की खोज सर्वप्रथम किसने की थी आपको बताना है। तो चारों ऑप्शन देखिएगा। ऑप्शन नंबर वन है आपका M O P Iyengar and T V Desikachar, तो और सेकेंड जो आपका ऑप्शन है that is R N Singh and P L Singh, और थर्ड आपका ऑप्शन है जी एस वेंकटरमन, और ऑप्शन नंबर डी है आपका पी के डे। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is option number B, यानी कि आर एन सिंह और पी एल सिंह जो थे इन्होंने सबसे पहले साइनोफेजेस की खोज की थी। और इंडिया में, इंडिया के रिस्पेक्ट में बात की जा रही है तो इंडिया के रिस्पेक्ट में आपको आर एन सिंह और पी एल सिंह को याद रखना है, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपकी यूपी पीसीएस प्री में 2002 और 2009 दोनों में रिपीट हुआ और पूरी चांसेस बनते हैं कि ऐसे क्वेश्चन आप अपने पीजीटी के एग्जामिनेशंस में देखें। अगला प्रश्न देखिएगा, साइनोफेजेस वर डिस्कवर्ड बाय। तो साइनोफेजेस अभी तो हमने इंडिया की बात की ना, अब आप इसे वर्ल्ड लेवल पे देखेंगे तो पूरे वर्ल्ड में सबसे पहले साइनोफेजेस को किसने डिस्कवर किया था ये आपको बताना है। तो चार ऑप्शन देखिएगा। ऑप्शन नंबर वन है आपका सिंडेन, ऑप्शन नंबर बी है आपका Schaefferman and Morris, option number C है आपका डैनर और ऑप्शन नंबर डी है आपका नन ऑफ द एबव। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is option number B, यानी कि सेफरमैन और मॉरिस ने सबसे पहले साइनोफेजेस को डिस्कवर किया था। और मॉरिस ने 1963 में जो वेस्ट यूटिलाइजेशन पॉन्ड होता है ना, वहाँ पे जो जो पॉन्ड है उससे एक्सट्रैक्ट किया था साइनोफेजेस को, ठीक है। तो साइनोफेजेस जो होते हैं वो साइनोबैक्टीरिया को अटैक करते हैं और इसीलिए इस वायरस का नाम साइनोफेजेस रखा गया है। और इसका एक एग्जाम्पल है एल पी पी वन, ठीक है। क्या एग्जाम्पल है इसका? एल पी पी वन, ठीक है। इसका जो फर्स्ट लेटर है वो उसकी जेनर को रिप्रेजेंट करता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका the viral capsid is made up of, यानी जो वायरस वायरस का जो कैप्सिड होता है ये किसका बना होता है ये आपको बताना है। तो चारों ऑप्शन देखिएगा। ऑप्शन नंबर वन है आपका लिपिड्स, ऑप्शन नंबर बी है आपका कार्बोहाइड्रेट, ऑप्शन नंबर सी है आपका प्रोटीन्स और ऑप्शन नंबर डी है आपका न्यूक्लिक एसिड। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो करेक्ट आंसर आपका निकल कर आता है that is option number C, यानी कि प्रोटीन्स जो होते हैं वो वायरल कैप्सिड जो होता है वायरसेस का वो प्रोटीन्स का बना हुआ होता है और जो कैप्सिड है वो जेनेटिक मटेरियल जो होता है वायरस का उसे एनक्लोज यानी कि कवर करने का काम करता है, ठीक है। जेनेटिक मटेरियल मतलब या तो आरएनए होता है वायरस में या तो डीएनए होता है, ठीक है। कहीं पे भी आपको ऐसा देखने को नहीं मिलेगा जहाँ पे आरएनए और डीएनए दोनों ही साथ में पाया जाता हो वायरसेस के अंदर, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the genetic material of the retrovirus is, यानी कि रेट्रोवायरस का जो अनुवांशिक पदार्थ होता है वो क्या है। तो चारों ऑप्शन में देखिएगा, ऑप्शन नंबर वन है आपका डबल स्टैंडर्ड डीएनए यानी कि द्विसूत्री डीएनए, ऑप्शन नंबर बी है आपका डबल स्टैंडर्ड आरएनए यानी कि द्विसूत्री आरएनए, ऑप्शन नंबर सी है आपका सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए यानी कि एक सूत्री डीएनए, और ऑप्शन नंबर डी है आपका सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए यानी कि एक सूत्री आरएनए। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is option number D, यानी कि सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए जो होता है वो जेनेटिक मटेरियल होता है रेट्रोवायरस का। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और आपके ये क्वेश्चन आपकी यूपीपीसीएस प्री 1996 में आ चुका है और इसलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है आपकी पीजीटी के एग्जामिनेशंस के लिए, ठीक है। अगला प्रश्न देखिएगा, अगला प्रश्न है आपका the bacteriophage contains an enzyme known, यानी कि बैक्टीरियोफेज के अंदर एक एंजाइम पाया जाता है जिसे क्या कहा जाता है आपको बताना है। तो चारों ऑप्शन देखिएगा, ऑप्शन नंबर वन है आपका डीहाइड्रोजिनेजेस, ऑप्शन नंबर बी है आपका प्रोटीएजेस, ऑप्शन नंबर सी है आपका यूरिएजेस और ऑप्शन नंबर डी है आपका लाइसोजाइम। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is option number D यानी कि लाइसोजाइम। अच्छा, अब लाइसोजाइम्स के बारे में थोड़ा सा एक्स्ट्रा फैक्ट जान लीजिए कि लाइसोजाइम जो होता है बैक्टीरियोफेज में पाया जाने वाला एकमात्र एंजाइम है और लाइसोजाइम में एक एन एसिटिल म्यूरामिक एसिड और ग्लाइकन डिहाइड्रोजिलेज जो है ये पाया जाता है और इस एंजाइम का जो प्रयोग होता है वो ट्रेड के लिए किया जाता है यानी कि बिजनेसेस के लिए किया जाता है, ठीक है। और इस एंजाइम को जानवरों में जो एंटीबॉडीज़ होती है ना, या आप एक एक तरीके से क्या इम्यूनिटी इम्यूनिटी डेवलप करने के लिए इस जो एंजाइम होता है उसका यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था आप सभी के लिए। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है आपका cyanophages is a virus that attacks, यानी कि साइनोफेजेस जो वायरस है वो किसके ऊपर अटैक करता है आपको बताना है। तो अभी हमने जो कॉन्सेप्ट पढ़ा था क्वेश्चन से रिलेटेड उसी कॉन्सेप्ट में आपका आंसर था, ठीक है। और देखिए जितने भी हमने tgt में क्वेश्चन tgt के एग्जाम्स के पहले practice set सॉल्व कराए थे उसमें से कई सारे क्वेश्चन आपने अपने tgt के एग्जाम्स में देखे और सिमिलरली आप यहाँ से भी जिन्हें हम एस्ट्रिक मार्क करवा रहे हैं उन सारे क्वेश्चन के ऊपर बेसिकली ज़्यादा फोकस कीजिएगा क्योंकि बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेंगे आपको एग्जामिनेशन को क्रैक करने में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका cyanophages is a virus that attack. तो साइनोफेज जो विषाणु है किसको किस पर आक्रमण करता है आपको बताना है। चारों ऑप्शन देखिएगा, ऑप्शन नंबर वन है आपका fungi यानी कि कवक, ऑप्शन नंबर बी है आपका बैक्टीरिया, ऑप्शन नंबर सी है आपका ब्लू ग्रीन एल्गी और ऑप्शन नंबर डी है आपका निमेटोड्स। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर बनता है that is option number C, यानी कि जो साइनोफेजेस होता है ये ब्लू ग्रीन एल्गी यानी कि जो साइनोबैक्टीरिया होता है इसको अटैक करता है। नाम से ही क्लियर है, फेज मतलब होता है खाना, ठीक है, साइनो मतलब होता है ब्लू ग्रीन एल्गी। तो इन दोनों को मिला करके जो टर्म बनता है that means कि ऐसा ऐसा जीव जो कि साइनोबैक्टीरिया को खाता है, ठीक है।
तो ब्लू ग्रीन एल्गी जो होते हैं वास्तव में साइनोबैक्टीरिया के नाम से भी जाना जाता है इन्हें, जो कि वायरस नीले हरे शैवाल जो कि ब्लू ग्रीन एल्गी को संक्रमित करते हैं, ठीक है, उसे ही साइनोफेजेस कहा जाता है। तो दोस्तों आज की सीरीज़ को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। उम्मीद है आज की सीरीज़ आप सभी के लिए हेल्पफुल हुई होगी। अगला जो सेक्शन है हमारा उसमें भी हम करीबन दस क्वेश्चन या पंद्रह बीस के क्वेश्चन क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो आपके pgt biology के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे और साथ ही साथ आपके जीआईसी के लिए भी। तब तक के लिए अमृता को दीजिए इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.